हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रभास और स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Prabhash Mishra पर। दोस्तों, जयनगर से एक लंबे समय से डिमांड रही है कि पवन एक्सप्रेस को जयनगर तक एक्सटेंड किया जाए। इसके लिए रेलवे आगे भी आया और रेलवे ने फाइनली अप्रूव कर दिया था कि जयनगर से पवन एक्सप्रेस चलेगी। लेकिन दोस्तों, जो नोटिफिकेशन निकाली गई उसके मुताबिक जयनगर से पवन एक्सप्रेस तब चलेगी जब रेलवे की नई टाइम टेबल आएगी। लेकिन दोस्तों, इस बार रेलवे की नई टाइम टेबल एक जुलाई को नहीं आई। अब यहाँ पे सवाल ये उठ रहा था कि रेलवे की नई टाइम टेबल कब आएगी और कब पवन एक्सप्रेस जयनगर से चलेगी। अब दोस्तों, यहाँ पे देश के एक प्रमुख मीडिया एजेंसी ने क्लियर कर दिया है कि रेलवे की नई टाइम टेबल एक दिसंबर यानी कि लगभग बीस दिन बाद आने वाली है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में इसी बारे में बात करेंगे कि किस मीडिया एजेंसी ने इस बात का दावा किया है और दोस्तों इसी के साथ साथ एक दिसंबर से पवन एक्सप्रेस में क्या सब बदलाव हो जाएंगे जब ये ट्रेन जयनगर से चलेगी। दोस्तों, सारी बातें होंगी इस वीडियो में डिटेल के साथ। दोस्तों, इससे पहले कि वीडियो शुरू करूँ, मेरा आपसे आग्रह कि जब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करता चैनल सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय भी जरूर बताएं। और कोई भी शिकायत आपका है तो आप इंस्टाग्राम पर जा सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ये जो एक दिसंबर वाली बात है इसे सबसे पहले कई मीडिया संस्थानों ने जाहिर किया था, लेकिन दोस्तों आज के दिन नई दुनिया ने इस पे पूरा का पूरा ब्लॉग लिखा है। दोस्तों, ब्लॉग का शीर्षक आपको अपनी स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा। यहाँ पे उन्होंने लिखा है, रेलवे न्यूज एक दिसंबर को जारी हो सकता है रेलवे का नया टाइम टेबल। अब दोस्तों, यहाँ पे एक बात तो बिल्कुल क्लियर होती है कि एक दिसंबर को रेलवे का नया टाइम टेबल आएगा और पवन एक्सप्रेस जयनगर जाएगी। अब दोस्तों, यहाँ पे सवाल ये उठता है कि पवन एक्सप्रेस के जयनगर जाने से क्या सब बदलाव होंगे। दोस्तों, सबसे बड़ा बदलाव तो ये होगा कि इस ट्रेन का टाइम बदल जाएगा। टाइम सिर्फ जयनगर से लेकर दरभंगा के बीच बदलेगा। दोस्तों, रेलवे की जो नोटिफिकेशन आई थी उसके मुताबिक ये ट्रेन जयनगर से चलेगी ग्यारह बज के पंद्रह मिनट सुबह में, उसके बाद ग्यारह बज के तैंतालीस मिनट में मधुबनी पहुंचेगी, ग्यारह छियालीस में वहां से निकल जाएगी। उसके बाद इसका अगला स्टॉपेज होगा सकरी रेलवे स्टेशन, जहां पे ये दिन के करीब बारह बज के दो मिनट पे पहुंचेगी और बारह पाँच से वहां से निकल जाएगी। दोस्तों, उसके बाद इसका अगला स्टॉपेज दरभंगा जंक्शन होगा, जहां पे ये दिन के करीब एक बजे पहुंचेगी और एक पाँच में दरभंगा जंक्शन से खुल जाएगी। पाँच मिनट का यहाँ पे इसका स्टॉपेज होगा। और दोस्तों, इसी तरीके से वापसी में ट्रेन लोकमान्य तिलक टर्मिनस से खुलने के बाद दरभंगा पहुंचेगी, रात के बारह चालीस में, बारह पैंतालीस में वहां से निकलेगी। उसके बाद सकरी पहुंचेगी रात के एक बज के पाँच मिनट और एक आठ में वहां से निकल जाएगी। फिर पहुंचेगी मधुबनी रेलवे स्टेशन एक बज के सत्ताईस मिनट और एक तीस में वहां से निकलेगी। उसके बाद उसका लास्ट स्टॉपेज होगा जयनगर रेलवे स्टेशन रात के करीब दो बज के पैंतालीस मिनट पे। दोस्तों, मुझे आशा है कि आपको लेटेस्ट अपडेट मिल गई होगी। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे फिर एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।